हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप सभी? I hope अच्छे ही होंगे। मैं suhelsir आपका एक बार फिर से computerpur चैनल पे स्वागत करता हूं। आज लेसन टू नोटपैड की क्लास में हम देखते हैं कि एडिट मेनू के क्या टूल्स होते हैं। अगर लेसन वन आपने अभी तक नहीं देखा है तो उसमें हमने नोटपैड बेसिक्स और फाइल मेनू कंप्लीट कराया था, तो उसका वीडियो आपको आई बटन पे मिल जाएगा, वहां से जाकर देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपना एडिट मेनू और उसके टूल्स। तो एडिट मेनू पे जैसे हम क्लिक करेंगे तो पहला ऑप्शन इसमें अनडू का मिलता है। अनडू का मतलब होता है जो स्टेप पहले हम फॉलो कर रहे थे उस स्टेप पे पहुंचना है, मतलब कुछ स्टेप बैक। तो जैसे ही अनडू पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं कि हम कुछ स्टेप बैक पहुंच चुके हैं, जैसे कि पहले हम जहां पे काम कर रहे थे। इसके बाद हम बात करें नेक्स्ट ऑप्शन की, तो कट का ऑप्शन आता है। तो कट का ऑप्शन अभी हाईलाइट नहीं हो रहा, ये कब हाईलाइट होगा? जब हम कुछ मैटर सेलेक्ट करेंगे। तो पहले सेलेक्ट कर लेते हैं, इतना मैटर सेलेक्ट किया हमने और एडिट पे आएंगे, कट पे क्लिक करेंगे यहाँ से, तो देख सकते हैं वो मैटर हमारा गायब हो चुका है यहाँ से। तो मैटर गया कहीं भी नहीं है, आप उसको पेस्ट करने के लिए ही कट करते हैं। तो हम नेक्स्ट लाइन पे आते हैं, यहाँ पे क्लिक कर लेते हैं और एडिट पे आते हैं, उसको हम पेस्ट कर लेंगे। तो देखेंगे तो सेम मैटर हमारा नीचे आ चुका है। नेक्स्ट ऑप्शन देखते हैं तो यहाँ पे मिलेगा आपको कॉपी का ऑप्शन। कॉपी कमांड से क्या करते हैं, जितना मैटर हमें कॉपी करना होता है दूसरी जगह रखना होता है, सेलेक्ट कर लेंगे उसको, एडिट पे आएंगे और यहाँ से कॉपी कर लेंगे। अब जहाँ पे हमें नीड है वहाँ पे जाके एंटर करेंगे या लाइन चेंज करके हम फिर से एडिट पे आके पेस्ट कर लेंगे और वो मैटर हमारा यहाँ पे दोबारा आ चुका है। तो ये दो ऑप्शन किस इस तरीके से काम करते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन पेस्ट का होता है, तो कट या कॉपी किए गए डेटा को हम पेस्ट करते हैं यहाँ पे पेस्ट ऑप्शन से। फिर आता है डिलीट ऑप्शन, ये भी हाईलाइट नहीं हो रहा, ये कब हाईलाइट होगा? जब मैटर को हम सेलेक्ट करेंगे। जैसा ये चार लाइन हमारे काम की नहीं है तो उसको सेलेक्ट कर लेंगे, एडिट पाएंगे, यहाँ पे डिलीट पे क्लिक कर देंगे तो वो चारों लाइन हमारी यहाँ से जा चुकी हैं। अगर हम चाहते हैं कि ये गलती से डिलीट हो गई, इन्हें वापस लाना है तो एडिट पे आएंगे और अनडू पे क्लिक करेंगे तो लाइन आपकी वापस भी आ जाएंगी। नेक्स्ट ऑप्शन आता है एडिट मेनू में यहाँ पे फाइंड का ऑप्शन। फाइंड ऑप्शन मतलब किसी चीज़ को ढूंढना। जैसे हम चाहते हैं पूरे पैराग्राफ में होम कहाँ पे लिखा हुआ है, तो क्या करेंगे, एडिट पे आएंगे, फाइंड पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लिख देंगे होम। और उसके बाद डायरेक्शन लेनी होती है कि आपका जो कर्सर उसके डाउन में ढूंढना है या अप में ढूंढना है, तो अभी हमें डाउन में लगा रखा है। फिर फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं होम ऑफ वर्ड हाईलाइट हो चुका है। फिर से फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करेंगे तो जहाँ भी होगा हाईलाइट होता रहेगा इस तरीके से ही, इस तरीके से। और आप पे क्लिक करेंगे तो आप में इसके ऊपर जाते रहेंगे, हाईलाइट होता रहेगा। इसके ऊपर नहीं है इसलिए ये बता रहा है can not find home. Next option आता है एडिट मेनू में फाइंड नेक्स्ट का। तो फाइंड नेक्स्ट जो हम फाइंड कर रहे थे तो यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे क्लिक करना होता था, वैसे ही यहाँ पे फाइंड नेक्स्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो वो वर्ड यहाँ पे सर्च करना स्टार्ट हो जाएगा, जो वर्ड हमने फाइंड में टाइप कर रखा होगा। फिर आता है रिप्लेस का ऑप्शन, तो रिप्लेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे किसी वर्ड को चेंज करना हो किसी दूसरे वर्ड में तब यूज़ करते हैं रिप्लेस का। तो फाइंड वर्ड पहले में लिख देना है हमें वो वर्ड जो हमें चेंज करना है, फिर रिप्लेस भी उस वर्ड में जिसमें चेंज करना है वो वर्ड यहाँ पे टाइप करना है। जैसे हमें होम को इंसर्ट में चेंज करना है तो यहाँ पे हमने इंसर्ट टाइप कर दिया है। उसके बाद कर देंगे रिप्लेस ऑल। तो देख सकते हैं जहाँ भी होम लिखा हुआ था वहाँ पे इंसर्ट हो चुका है आपके पूरे पेज पे। कहीं भी आपको पूरे पेज पे होम नहीं मिलेगा। इस तरीके से आपका रिप्लेस ऑप्शन यूज में आता है। फिर आता है गो टू का ऑप्शन। तो जैसे कि हम सबसे लास्ट लाइन पे काम कर रहे हैं, हमें ऊपर से सेकेंड नंबर पे जाना है और आपके पास हज़ारों लाइन है, तो आप माउस से स्क्रॉलिंग करेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। क्या करिए, आप एडिट मेनू में आइए और गो टू पे आके यहाँ पे नंबर ऑफ लाइंस टाइप कर देना। जैसा कि हमें ऊपर से सेकंड पे जाना था तो टू टाइप कर देंगे यहाँ पे और गो टू पे क्लिक कर देंगे। तो देख सकते हैं ऊपर से फर्स्ट लाइन ये थी जो ब्लैंक है, second line T with the ये लाइन थी, तो इस लाइन पे हमारा कर्सर आ चुका है, यहाँ पे देख सकते हैं आप सभी। तो नेक्स्ट ऑप्शन आता है यहाँ पे सेलेक्ट ऑल। तो जितना भी मैटर आपने टाइप कर रखा है वो सारा का सारा एक साथ सेलेक्ट करना है अगर, उसके लिए यूज़ करते हैं एडिट मेनू में सेलेक्ट ऑल ऑप्शन को। तो सेलेक्ट ऑल पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ से पूरा मैटर सेलेक्ट हो जाएगा। आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं इसको या कॉपी या कट भी कर सकते हैं। फिर नेक्स्ट एंड लास्ट ऑप्शन आता है टाइम एंड डेट। पेज पे देखते हैं हम काफ़ी सारे प्रिंट आउट करवाते हैं जब, तो टाइम एंड डेट दिया रहता है। जैसे कि कोई फॉर्म ऑनलाइन करवाते हैं तो वहाँ भी टाइम एंड डेट दिया रहता है। तो हम चाहते हैं कि हमारे सिस्टम में जो करंट में टाइम एंड डेट है वो यहाँ पे इंसर्ट हो जाए। उसके लिए क्या करना है, एडिट मेनू पे आना है और टाइम एंड डेट ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। यहाँ पे टाइम एंड डेट आपका करंट जो होगा सिस्टम में वो इंसर्ट हो जाएगा। तो इस तरीके से आपका एडिट मेनू कंप्लीट होता है। जल्द ही इसके बाद के मेनू और टूल्स कंप्लीट कराए जाएंगे। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसको लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलिए। और इस चैनल पे notepad, M S Word, Excel, PowerPoint ये सारी चीज़ें कंप्लीट कराई जाएंगी। साथ ही टैली का एक बढ़िया सा पैकेज यहाँ पे आएगा, उसको कंप्लीट करने के बाद टैली एक्सपर्ट भी बन सकते हैं आप। और अगर आपको कुछ भी पूछना है तो हमारे इंस्टाग्राम पे मैसेज करके आप सारी चीज़ें इस पे पूछ सकते हैं, सारे डाउट्स क्लियर कर सकते हैं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें, इस चैनल पे आपको सारे कोर्सेज के वीडियोज़ मिलेंगे और काफ़ी सारी इस पे ट्रिक्स भी मिलेंगी आप जिससे कंप्यूटर को अच्छे से रन करा सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट वीडियो आपको कल मिल जाएगा। Thank you for watching.